हालो फ्रेंड्स, वेलकम टो देस वीडियो और आज के इस वीडियो में हम आपको टैली प्रैम के एक लेटास और यूसफुल टीडियल फाइल के बारे में बताएंगे इस टीडियल फाइल की मदास है जब भी हम टैली सौफ्ट्वेर के अंदर कोई सेल के एंट्री करेंगे और अगर वो सेल हमने किसी सेल्समेन, एजेंट या एक्जेकुटिव के थुरू किये तो उन सभी के नेम को भी हम एड़ कर सकते हैं इतना है नहीं जब हम डे बुक को चेक करेंगे तो वहाँ पर हम यह रिपोर्ट भी देख सकते हैं कि किस सेल्समेन के थुरू हमने कितनी सेल की है तो आई देखते हैं इटैली के कुन सी यूसफुल टीडियल है और किस तरीके से हम इसे यूस करेंगे और साथ ही में अगर आप हमारे यूटीब चैनल पर फर्स टैम विजिट कर रहे हैं और अगर आपको हमारी ये वीडियो यूसफुल लगे तो आप हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बनी बेल अकन को प्रेस कर दीजे जिससे फीचर में आने वली सभी वीडियोस आपको टाइम टो टाइम नोटिफ केशन के तुरू मिलती रहेगी और अगर आप टीडियल फाइल से लेटिट और वीडियोस को भी देखना चाहते हैं आपको सेल्समें नेम टीडियल फाइल के बारे में बता रहे हैं जैसे कि इस टीडियल फाइल के नेम से इस टीडियल फाइल का वर्क भी कंफर्म हो जाता है सेल्समें नेम जब भी हम टेली सोफ्ट्वेर में कोई सेल के एंटरी करेंगे तो वहाँ पे अपने सेल्समेन के नेम को भी एड़ कर सकते हैं आपके केस में आप चाहें तो एजेंट नेम को एड़ कर सकते हैं इस टीडियल फैल का आप अपने बिजनस के कोडिंग अलग लग तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं और इतने हैं नहीं जैसे हम डे बुक को देखेंगे तो वहाँ पी में सामने की तरफ डिस्पल हो जाएगा कि कौन से एजेंट ने या कौन से सेल्समेन ने कौन सी सेल के एंटरी की हैं तो आए सबसे पहले हम आपको एक एंटरी करके दिखाते हैं उसके अब आपको रिपोर्ड दिखाएंगे जिससे पूरा कॉनसेट आपको डीटेल के अंदर कलियर हो जाएगा लेकिन पहले step के अंदर आपको tally software के अंदर अपने salesman के names को add करना होगा क्योंकि tally के अंदर पहले से उसको नहीं पता कि कौन-कौन से आपके salesman है, कौन-कौन से आपकी agent है तो उसके लिए आप देखेंगे get worth tally में सबसे last में आपको एक option दिख जाएगा जिस पे लिखावा है salesman यह option अभी आपकी tally में नहीं आ रहा होगा, लेकिन जैसे आप इस tdl file को add करेंगे, यह option आपकी tally में शो जाएगा सेम इसी तरीके से और भी काफी सारे अलग-लग तरीके के features दिख रहे हैं, यह सारे features भी अलग-लग तरीके की tdl file की मदद से add के गए हैं सारी tdl files आपको एक साथी provide की जाएंगी, उसकी पूर information वीडियो के last में provide कर दी गई है तो आई यह सबसे पहले इस tdl file का use देखते हैं, जैसे हम salesman पर click करेंगे, तो यहाँ पर हमारे सामने आएगा salesman master, इस पर click कर देंगे, तो यहाँ पर आपके जितने भी salesman है, जितने भी agent है, उन से भी के नाम को आप एक बार में add कर दीजे, तो यहाँ पर example के लिए इसको accept करा दाते हैं, तो पहले step के अंदर सभी अपने salesman के name को उने add कर दिया, उनके master को बना दिया, second step के अंदर एक sales के entry करके देखते हैं, कि किस तरीके सम्मेश हो रहा है, तो उसके लिए get of telly में रहते हुए vouchers माजाते हैं, shortcut के V, यहाँ पर sales के voucher माजाते हैं, shortcut के effort की तो आप देखेंगे, यहाँ पर उपर की तरफ भी आपको salesman का जाएगा name, और नीचे की तरफ भी आपको salesman लिखावा जाएगा, तो यहाँ पर उपर आप चाहें, तो manually लिख सकते हैं, अगर यहाँ पर आपको लिखना है, नीचे तो आपको drop down list की मदल से show होगा, तो एक text लगाता है, cgst, hgst, जिस तरीके से normal sales के entry की जाती है, और जैसे हम नीचे की तरफ आएंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपको salesman name के अंदर वो सारे name आजाएंगे, जो आपने create किये थे, एक बार आपने master को create करना है, यहाँ पर आपको automatic show हो जाएंगे, अब यहा यहाँ पर enterprise करने के बार narration लिख दीजिए, इसको step करा दीजिए, एक entry more करते हैं, उसके बाद देखते हैं किस तरीके से debug में show होगा, यहाँ पर customer को select कर दाते हैं, यहाँ पर stock item को ले लाते हैं, go down select कर दाते हैं, 10 pieces, rate automatic आ जाएगा, then आपर tax लगा दाते हैं, cgst, sgst, और य इचे की तरफ salesman के अंदर किसी दूसरे salesman को ले लाते हैं, राम, then इसको step करा देते हैं, तो दो interim कर चुके हैं, तो आई देखते हैं, अब debug के अंदर एक किस तरीके से show होगा, तो get of tally में रहते हैं, डे बुक में दाते हैं, shortcut के के, तो debug के अंदर आप देखेंगे, आजकर useful है, जो ऐसी entries करते हैं, जिसके अंदर उनको salesman, agent, executive, यह कोई भी extra name बगारा को add करना होता है, तो यह tally की वो TDL file है, और tally की यह TDL file और बाकी सभी TDL file जो आपको screen के ओपर show रही हैं, यह सभी आपको एक साथी provide की जाएंगी with videos, तो अगर आप tally की यह और बाकी free of course provide की जाएंगी, इस offer में आपको tally ERP9 basic to advanced course, tally prime basic to advanced course, payroll management course, MSXL basic to advanced course, और साथ में advanced computer course, यह पांचों training course आपको एक साथ provide के जाएंगे, और इन सभी courses के साथ आपको tally prime की all TDL files free of course provide की जाएंगी, और साथ में future में create होने वली सभी TDL files आपको free of course provide की जाएंगी, इस offer की total cost 500 500 के अंदर ये सभी courses with certificate आपको provide की जाएंगे, और साथ ही में सभी TDL files आपको free of course provide की जाएंगी, तो अगर आप इस offer के अंदर enroll करना चाहते हैं, तो आप आप आपे buy now पे click करके इसमें enroll कर सकते हैं, और इन सभी courses का access आपको lifetime तक दिया जाएगा, और साथ ही में अगर आप सभी courses के बारे में और information लेना चाहते हैं, तो हर एक course के नीचे आपको more detail का option देख जाएगा, आप इस पे click करके सभी courses के बारे में detail में सारी information देख सकते हैं, यानि किस course में आपको क्या content दिया जा रहा है, और किस course के साथ आपको certificate भी provide के जा रहा है, ये सारी information आपको detail के अ number मिल जाएगा, आप WhatsApp के थूरू भी अपने doubts वगरा पूछ सकते हैं, और साथ इमें इस offer का link आपको इस video के description में मिल जाएगा, वहाँ पे click करके आप हमरे इस website पे redirect हो जाएगे, और यहाँ पे सारी information detail के अंदर देख सकते हैं, और अगर आप इस offer के अंदर enroll करना चाहते है तो अब हैं पे buy now पे click करके 500 के अंदर इन सभी courses का फायदा उठा सकते हैं, और इन सभी courses के साथ साथ आपको teleprime की old TDL files free of post दी जाएगी, तो I hope आप इस offer में enroll करना चाहेंगे, और अपनी computer और अपनी accounting के knowledge को पहले से काफी जादे increase करना चाहेंगे, thanks for watching this video